हेलो my YouTube family, नमस्ते, अस्सलाम वालेकुम। स्वागत है आप सबको रौनक की किचन एंड ब्लॉग में। I hope आप सब अच्छे होंगे, मैं भी अच्छी हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। मैं आज आप सबसे मक्के का रोटी कैसे बनाया जाता है, बिना टूटे हुए कैसे बनाया जाता है, जो आसान तरीका है वही रेसिपी मैं आप सबसे शेयर कर रही हूँ और आप सब देखिए और फॉलो कीजिए। और देखिए कि मैं ये मक्के का रोटी कैसे बना रही हूँ, एकदम बिल्कुल राउंड राउंड बना है और कोई भी मक्के का रोटी टूटा नहीं है साइड से, एकदम अच्छे से बना है, बहुत अच्छा मज़ेदार टेस्टी बना है। वही रेसिपी मैं आप सबसे शेयर कर रही हूँ। देखिए मैं ये मक्के का रोटी जो बनाई हूँ, जो कितना राउंड हुआ है, वही सब मैं आपसे शेयर कर रही हूँ। और देखिए मैं तोड़ के बता रही हूँ कि अंदर तक कितना अच्छा से पका है। देखिए आप लोग अच्छे तरह से देखिए और फॉलो कीजिए और बनाइए, खाइए और किसी और को भी खिलाइए। मक्के का रोटी बनाने के लिए सबसे पहले हमें एक बॉल में एक बड़ा कप मक्के का आटा ले लेना है, उसमें एक चम्मच देसी घी डाल देना है और टेस्ट मुताबिक आधा चम्मच नमक डाल देना है। अब इसे अच्छी तरह से हाथों के सहारे हमें मिक्स करना है। पूरे आटा को और देसी घी को साथ में एक साथ हमें मिक्स करना है, बहुत ही अच्छे से मिक्स करना है। इसे एकदम मिक्स करके स्मूथ बना लेना है। देखिए गाइस, इस आटा में आप लोग बेसन या गेहूं का आटा भी मिला सकते हो, इससे मक्के का रोटी टूटेगा नहीं, आसानी से बनेगा। लेकिन मैंने इसमें से कोई चीज़ मिलाया नहीं है, सिर्फ मक्के का आटा से ही मैं ये रोटी बनाती हूँ। अब मैं इसमें गुनगुने पानी डालूँगी और गुनगुने पानी एक बैग पूरा पानी डालना नहीं है, हमें थोड़ा-थोड़ा पानी डाल के इस आटा को गूंदना है और थोड़ा-थोड़ा ही पानी डालना है, ज़्यादा पानी एक साथ नहीं डालना है। एक साथ डालने से ये गीला हो जाएगा, इसलिए मैंने थोड़ा-थोड़ा पानी डाल के इसको, इस आटा को गूंदूंगी। इसी तरह आप लोग भी करना गाइस। देखिए गाइस, मुझे पानी कम लग रहा है, फिर से मैं इसमें पानी डालूंगी और अच्छी तरह से इस आटा को गूंदूंगी। देखिए मैंने थोड़ा सा पानी फिर से डाल दिया है। अब फिर से इसको अच्छी तरह से हाथों के सहारे हमें गूंदना है और अच्छी तरह से इसको स्मूथ करना है। जितना इस आटा को गूंदा जाएगा उतना ही ये रोटी अच्छा बनेगा, रोटी हमारा टूटेगा नहीं साइज से, क्योंकि मक्के का जो रोटी का जो मक्के का जो रोटी होता है वो आसानी से टूट सकता है, क्योंकि ये गेहूं का आटा नहीं है, इसलिए ये जल्दी से गेहूं के आटा के तरह ये रोटी बनता नहीं है। देखिए गाइस, फिर से मैं इसमें पानी डाल रही हूँ क्योंकि इसमें और थोड़ा सा पानी लगेगा, इसलिए अब लास्ट ये पानी डाल के मैं अच्छी तरह से हाथों के सहारे इसे गूंदूंगी। इसको इस तरह से गूंदना है जैसे आप किसी को मुक्का मार रहे हो, उसी तरह से मुक्का मार के इसको गूंथना है। इसको इस तरह से गूंथना है जैसे आपने अपना जितना भी फ्रस्ट्रेशन हो या पड़ोसी का हो या किसी और का हो, उसी का फ्रस्ट्रेशन इस आटा में आप सबको निकालना है। इसी तरह से मुक्के के सहारे हमें आटा को अच्छी तरह से गूंदना है जैसे ये बहुत ही स्मूथ बन जाए। देखिए गाइस, मैं इसे हाथों के सहारे मुक्का मार मार के इस आटा को अच्छे तरह से गूंद रही हूँ। आप सब भी इसी तरह गूंदना चाह ताकि ये आटा एकदम स्मूथ बन जाए और रोटी हमारा बहुत ही अच्छा बने और खाने में टेस्टी बने और साइड से टूटे ना। इसी तरह से हमें पूरा आटा को गूंद लेना है और अच्छी तरह से स्मूथ होने तक इसे मुक्का मार मार के हमें गूंथना है। गाइस देखिए, मैं आटा को तोड़ के दिखा रही हूँ। ये आटा आसानी से टूट रहा है, इसका मतलब अच्छे से गूंदा नहीं गया है, इसलिए हमें इसे और भी अच्छे से गूंथना है। और इसको कम से कम गूंथने के बाद कम से कम हमें पाँच मिनट के लिए ढक के हमें रख देना है, क्योंकि पाँच मिनट ढकने से ये आटा हमारा फूलता है और फूलने के बाद रोटी बहुत ही अच्छा से बनता है। उसके बाद भी हमें गूंथना है, आपको मैं दिखा रही हूँ। देखिए गाइस, मेरा आटा गूंथ चुका है। अब इसे मैं एक ढक्कन के सहारे इसे ढक दूंगी। पाँच मिनट के लिए हमें इसे ढक के रख देना है। देखिएगा इस पाँच मिनट हो चुका है। अब इस ढक्कन को मैं हटा रही हूँ। अब इस आटा को हाथों के सहारे फिर से हमें गूंथना। इस आटा को मैं एक फ्लैट जगह में रख के हाथों के सहारे, हाथों का जो नीचे का हिस्सा होता है उसी से दाब दाब के मैं इस आटा को और भी स्मूथ करूँगी, क्योंकि आटा को और भी स्मूथ करना है हमें, ताकि ये आटा अच्छी तरह से गूंदा जाए और हमारा रोटी बहुत ही अच्छा बने। इसे इस हाथों के जो निचला हिस्सा है उसी के सहारे हमें बहुत अच्छे से कम से कम तीन से चार मिनट तक हमें गूंदना है। इसी तरह से आप लोग भी गूंदना गाइस। गाइस जब तक मैं ये आटा गूंद रही हूँ तब तक मैं एक नॉन स्टिक का तवा ले लूँगी, उसको चूल्हा के ऊपर चढ़ा दूँगी और चूल्हा को मीडियम फ्लेम पे हमें रखना है ताकि धीरे धीरे हमारा तवा गर्म हो। अब मैं इस आटा को अच्छी तरह से गूंद चुकी हूँ। अब इसे हाथों के सहारे अच्छे तरह से फिर से हिला डुला के इसको गूंद रही हूँ और इसका मैं चार रोटी बनाऊँगी, इसलिए बड़ा बड़ा सा चार गोला बना लूँगी और उस गोले को मैं तीन तरीके से आपको रोटी बनाना सिखाऊँगी कि ये रोटी किस तरह से बनाया जाता है। देखिए गाइस, आप मेरे हाथों की तरफ फॉलो कीजिएगा और देखिएगा कि मैं ये इस रोटी को किस तरह से पहला जो रोटी बनाऊँगी, किस तरह से हाथों के सहारे मैं वो रोटी बनाऊँगी और हाथ को अच्छी तरह से दाब दाब के इस रोटी को मैं बड़ा करूँगी, धीरे धीरे से दाबूँगी और साइड से जो फटेगा वो अच्छी तरह से फिर से मैं साइड से फिर मिला मिला के इस फटा हुआ को जॉइंट कर दूँगी। इसी तरह से हाथों के सहारे दाब दाब के हमें इस रोटी को थोड़ा सा बड़ा करना है और इस रोटी को ज़्यादा पतला नहीं बनाया जाता है। ये जो गेहूँ, ये जो मक्के का आटा होता है, ये इसका रोटी थोड़ा सा मोटा होता है और इसको मैं अच्छी तरह से दाब दाब के थोड़ा सा बड़ा करके अब इसको मैं तावा में डाल दूँगी। सबसे पहले तावा में मैं थोड़ा सा देसी घी डाल दूँगी और उस घी के, घी को गर्म होने तक छोड़ दूँगी। इसके बाद मैं इस घी में इस रोटी को डाल दूँगी। देखिए गाइस, मैंने रोटी को डाल दिया है घी में। अब इस रोटी को मैं कम से कम एक तरफ एक मिनट तक पकाऊँगी। एक तरफ पकने के बाद इस रोटी को हमें उलाट देना है। देखिए आप सब कि मैं इस रोटी को किस तरह से पका रही हूँ। इसी तरह से जब एक मिनट हो जाएगा, देखिए गाइस मेरा एक मिनट हो चुका है। अब इस रोटी को मैं पलट दी हूँ। अब इस रोटी को पलट के फिर से हमें पकाना है। इसे घुमा घुमा के चारों तरफ से तावे के तरफ घुमा घुमा के इसे हमें पकाना है। इस तरह से आप लोग भी करना। एक तरफ जब तक रोटी पक रहा है तब तक मैं दूसरे तरफ दूसरा स्टाइल का रोटी बना रही हूँ। मैंने कपड़ा का एक पॉलीथीन ले लिया, उसको दो टुकड़े में काट लिया है, उसमें थोड़ा सा घी लगा दिया है और उसको डाल के, गोला डाल के उसमें हाथों के सहारे मैं इसको फैला रही हूँ और अच्छी तरह से वो ऊपर वाला पॉलीथीन में उठा के चारों तरफ से जो फट गया है जो रोटी हमारा, उस रोटी को मैं अच्छी तरह से मिला रही हूँ। देखिए गाइस, एक तरफ से जो रोटी बना रही थी मैं पहला वाला रोटी, उसको अब तावा से उतार के डायरेक्ट मैं चूल्हे पे डाल के इसको पकाऊंगी, क्योंकि चूल्हे पे डाल के पकाने से रोटी अच्छी तरह से और भी पक जाता है। इसे उलट पुलट के हमें पकाना है। इसी तरह से हमारा पहले रोटी जो पहले स्टाइल वाला रोटी जो मैं आपको बना के दिखाई थी, वो रोटी मेरा बिल्कुल बन चुका है। देखिए आप सब कि मैं कैसे बनाई हूँ। अब इसे मैं एक प्लेट में निकाल लूँगी। देखिए गाइस, मेरा पहला रोटी बिल्कुल तैयार है। अब जो मैं दूसरा रोटी बनाई हूँ उसे अब मैं इस तावे पे सेकूँगी। देखिए गाइस, इसे पॉलीथीन से बस डायरेक्ट हाथ में डाल के इसे तावे पे हमें डाल देना है। इसे भी दो मिनट तक हमें एक तरफ पकाना है। उसके बाद हमें फिर से उलाट देना। जब तक वो रोटी हमारा पक रहा है, उसके बाद तीन स्टाइल वाला जो रोटी है वो मैं आपको दिखा रही हूँ। देखिएगा सेम उसी प्रोसेस से रोटी को हम लोग को बनाना है। उसके बाद उसे एक ढक्कन के सहारे उस रोटी को हमें काट देना है, जो बिल्कुल राउंड बन जाएगा। देखिएगा ये जो दूसरा स्टाइल का रोटी है वो हमारा पक रहा है। ये जो तीसरा स्टाइल का रोटी है वो देखिए राउंड कैसे बना हुआ है। अब इस रोटी को हमें फिर से चूल्हे पे चढ़ाना है। चूल्हे पे डायरेक्ट चढ़ा के इसे हमें पकाना है। देखिए गाइस, उलट पुलट के मैं तावा में इसे सेक रही हूँ। अब सेका हो गया। अब इसे भी मैं चूल्हे पे डायरेक्ट डाल रही हूँ। इसे भी इस तरह से हमें उलट पुलट के चूल्हे में हमें हमें डायरेक्टली इसे पकाना है। जब ये दोनों साइड से पक जाएगा तब हमें इसे फिर उठा के प्लेट में डाल देना है। इसी तरह से एक एक करके सारी जो रोटियाँ हैं, मक्के के रोटियाँ हैं, सभी रोटियाँ को हमें बना लेना है। पहले तवे पे बनाना है, पकाना है, उसके बाद हमें चूल्हे पे डायरेक्ट पकाना है। देखिए गाइस, ये जो तीसरा स्टाइल का रोटी है वो बिल्कुल आसान है, बिल्कुल राउंड बनता है, क्योंकि ये एक ढक्कन के सहारे हमें काटना पड़ता है, इसलिए बिल्कुल राउंड होता है। और मैं जो बाकी जो बचा हुआ मक्के का आटा है उसे भी मैं रोटी बना रही हूँ। देखिए पॉलीथीन के सहारे किस तरह से हाथों के सहारे दाब दाब के इसे मैं गोल गोल रोटी बना रही हूँ। इसी तरह से आप लोग भी बनाना आसान है गाइस, कोई मुश्किल नहीं है, आप लोग भी बना सकते हो। कोशिश करने से कुछ क्या नहीं बन सकता है, कुछ भी बन सकता है, बस दिल से आप सबको बनाना है। देखिए गाइस, सेम प्रोसेस से मैंने फिर से रोटी को तावा में उलट पलट के इसे पकाया है। फिर उसके बाद मैं चूल्हे पे डाल के इसको डायरेक्टली पका रही हूँ। इसी तरह से हमारा रोटी, मक्के का रोटी बनता है। इसी तरह से आप लोग भी बनाइए, खाइए, दूसरे को भी खिलाइए, बहुत ही तारीफ़ मिलेगा आप सबको। इस मक्के का जो रोटी होता है वो बहुत ही टेस्टी होता है खाने में। इसे सरसों के साग के साथ खाया जाता है। मैं भी सरसों के साग के साथ ही खाऊंगी और आप सबको दिखाऊंगी कि मैं ये रोटी कैसे खाई हूँ, किस चीज़ के साथ खाई हूँ, वो सब आप जब मैं सर्व करूँगी उस वक्त दिखाऊंगी। देखिए गाइस, मेरा रोटी कितना राउंड राउंड बना है। आप लोग भी बना सकोगे, बहुत ही आसान तरीका है। मेरे हिसाब से फॉलो कीजिए, मेरे हिसाब से बनाइए और इस रोटी को गोल गोल आसानी से बनाइए और खाइए, अपने भी खाइए और गेस्ट को भी खिलाइए। गाइस, ये जो रोटी है सेहत के लिए भी बहुत अच्छा है और अच्छी तरह कभी-कभी खाइए, लंच पे खाइए, डिनर पे खाइए या ब्रेकफास्ट पे खाइए, किसी वक्त भी आप लोग खा सकते हैं। इसे पहले तावा में पकाइए, उसके बाद डायरेक्टली चूल्हा में पकाइए। गाइस, इसी तरह से देखिए मेरा सारा रोटी बन गया है। मैं सारा रोटी को एक प्लेट में डाल दी हूँ और जो बचा हुआ घी है वो मैं रोटी में डाल रही हूँ। अब मैं आप सबको सर्व करके दिखा रही हूँ। मैंने एक प्लेट ले लिया है, उसमें दो मक्के का रोटी डाल दिया है, थोड़ा सा प्याज डाला है, तीन पीस खीरा डाला है, तीन पीस हरी मिर्चाई डाला है, और सरसों का साग। इसी तरह से मैंने अपना प्लेट को सजाया है। इसी तरह से आप लोग भी बनाइए और खाइए। उम्मीद करती हूँ कि मेरा ये वीडियो आप सबको बहुत ही अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा होगा तो लाइक, शेयर, कमेंट ज़रूर कीजिएगा। कमेंट अच्छा अच्छा कमेंट कीजिएगा गाइस, शेयर तो खूब से खूब ज़्यादा कीजिएगा। तब तक के लिए बाय बाय।